संगठन की शक्ति को पहचाना, मदमक्खियों का संगठन, शेर को भी भगाने की ताकत रखता है, हाथी को गिराने की ताकत रखता है, एक मदमक्खी आजाए तो छोटा सा बच्चा भी उसको मार सकता है, और एक लाक मदमक्खी जब आक्रवन करती है, तो हाथी भी गिर जात जाता है और हांती को जब दश लेती है मदभि जाता है मदमखी से संगठन की शक्ति को पहचा है और याहरा है चीनटियों से संगठन की संगठन में श्रम करने वाले चीनटिया बहुत बड़े कीड़े को खीच कर अपने घर तक ले जाती है एक चीटी उस कीड़े को नहीं खीच पाए गई लेकिन बहुत बड़ा कीड़ा है सेकड़ों चीटियां जुटके खीच ले जाती है ऐसे ही बहुत बड़े कारिकों आज जो ये कारिक्रम हो रहा है इस कारिक्रम में ही संगठन का प्रभाव है बहुत बढ़ा संगठन काम कर बाँ है आयोजक मंडल बहुत बढ़ा मंडल है जितने आयोजक मंडल के कारिकरता यहां विद्धमान है जराख खड़े हो जाए देखलो मैं उनकी कुछ न देखों तो कम से कम ड्रेस तो देख लो वा, क्या बात है कुछ यहाँ है, कुछ वहाँ है, कुछ कहाँ है चाहे जहाँ है, पर हैं यहाँ बहुत बहुत धन्निवाद है जिनकी जमीन है, यह जमीन ये भी आयुजक मंडल में है, सिच्छक जाओ ये वार्ट प्राप्त कर चुके हैं जमीन वाले खड़े रहो बाकी बैठ जाएंगे जमीन किसकी है यही दोनों लोगों की यह जमीदार लोग हैं इनको खुश रखना पड़ेगा नहीं तो अभी बोल देंगे मेरी जमीन खाली करो तो हम लोग कहां जाएंगे बेठ जो नहीं बोलेंगे वो बोलते नहीं है सनी बोलूगा बहुत महान हो सिच्छक और सिच्छक जो माधो इंग्लिस मेडियम इस्कूल के इस संगठन में आयोजन मंडल में कारिक कर रहे हैं वो भी सब खड़े हो जाएं जहां जो हो सिच्छक सिच्छक जितने दर्शन कर लो तुम लोग ताली भी नहीं बजाते हो वाह वाह देखो ये सिच्छकाएं हैं इनको मैं हाँ जोडता हूँ प्रणाम करता हूँ सभी सिच्छकाओं से और सिच्छकों से कहूंगा कि ऐसा कुछ जंतर मंतर करना फिर जल्दी मुझे बुला लेना पटीदार के परिवार का संगठन खड़ा हो जाए सत्र असी मेंबर की फेमली सब खड़े हो देख लेता हूँ जरा अभी तक परिवार सही नहीं मिल पाई हो यह देखो परिवार वाह वाह इदर तो चारे ही भाई दिख रहे हैं पाँच पंडों हैं एक भाई इनका इंजिनियर है वो इन दोर में इतना परिवार है परिवार भी यहां एकठा नहीं हो पाया है उदर पीछे भी लगा है सब जहां तहां वेवस्था में है लेकिन पूरे परिवार के सदस्यों को भी हम सुब कामना करते हैं बैठे आयोजक मंडल के सभी सदस्यों को मैं अपने गुरु जी से उनके लिए आसिरवाद मांगता हूं और सइयोजक जी के लिए भी सुब कामना करता हूं आपका सइयोजक भी बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है इस पीच उनकी बहुत अच्छा है साउधान पुरुस माहान पुरुस हो नहों लेकिन साउधान पुरुस तो है यह उनको भी धन्यवाद है तो मैं सुना रहा था हूं माहत्मा जी माहत्मा जी पूछने लगे महत्माओँ तुमारा सुंदर सभाव कि स्थान बना लेता है। तुमारा सुंदर चरीत्र किसी भी उचायी पर पहुचने के लिए रास्ता बनेता है। और तुमारा मधूर व्योहार किसी भी सफलता के दल्ट को खुलने में मदद कर देता है और तुम्हारे अच्छे कर्म कर तुम्हारे भग में निखार देने में ताकत पहुंचा देते हैं और याद रखना मेरे भाएयों बहुनों तुम्हारा संदर चरित्र तुहारे चित्र की भी पूजय करने के योग तुम को बना देता है चित्र की पूजा तो उन्हीं की करनी चाहिए जिनका चरीत्र उत्तम हो और जिनका चरीत्र नहीं है उनके चित्र का सम्मान भी नहीं करना चाहिए फालतू लोगों का चित्र लगाना भी नहीं चाहिए चित्रुन का लगाओ या तो देश के लिए कुछ कार किया है, या तो तुम्को जिनों ने माता-पिता ने जनम दिया है, या जिन्दगी जीने के फारमुला ग्यान जिनों ने तुम को सिखाया है, ऐसे महान संथ का चित्र लगाईए दर्शन कीजिये, अन्य था ये एहरे गह अपने माता पिता का चित्र लगाओं दर्शन करों और अपनी बिड्रूम में अपनी पतनी का भी चित्र लगाओं और उससे यह कहा करो हम तुमको सबसे ज़्यादा मानते हैं एक आदमी अपनी पतनी से कह रहा था कि मैं तुमको बहुत मानता हूँ तो उसकी पतनी ने पोँछा तो ये भी बता दो तुम हमको कितना मानते हूँ तो उसने कहा मैं तुमको बहुत मानता हूँ बहुत नहीं ये बताओ तुम फिर कितना मानते हैं तो उसने कहा मैं इतना मानता हूँ कि तो मेरी जान है तो पतनी खुश हो गई कि मैं इसकी जान हूँ जब चाहूंगी तो जान खीच दूँगी बहुत बिचितर बाद उसको खुशी हो गए थोड़ी देर बाद पती बोला कि एक सच्चाई कहूं बोले कहो बोले ये बात मैंने दस इस्ट्रियों से और कहा है कि तुम भी मेरी जान हो अरे पागल फाल तु बात करता है जो जिसको मानता है मानने का कोई तरा जु नहीं है मानता है तो मानता है उसको तौला नहीं जाता है कितना मानता है कोई मेरी आँखों को देखे तो समझे कि तुम मेरे क्या हो कि तुम मेरे क्या हो गादो कल भी गया था आज भी का सकते हैं कोई मेरी आँखों को देखे तो समझे कि तुम मेरे क्या हो कि तुम मेरे क्या हो कोई मेरी आँखों को देखे तो समझे कि तुम मेरे क्या हो कि तुम मेरे क्या हो तुम ही मेरे मंदिल तुम ही मेरी पूजा तुम ही देवता हो तुम ही देवता हो तुम ही मेरे मंदिल तुम ही मेरी पूजा तुम ही देवता हो तुम्हें देखकर के एक ख्याला रहा है कि जैसे फरीष्टा दरस दे रहा है तुम्हें देखकर के एक ख्याला रहा है कि जैसे फरीष्टा दरस दे रहा है तुम्हें देखकर के एक ख्याला रहा है कि जैसे फरीष्टा दरस दे रहा है कोई मेरी आँखों को देखे तो समझे कि तुम मेरे क्या हो तुम्हें मेरे क्या हो तुम्ही मेरे मन देर तुम्ही मेरी पूचा तुम्ही देवता हो तुम्ही देवता हो भोलिये स्द्गुरु भगवान की चैक आज मैं पूछना चाहूंगा सुरताओं की संख्या कितनी होगी ये कोई अंदाज से बताते है कौन बताने का बारह हजार एक नंबर बारह हजार दूसरा पंद्रह हजार से एक्ठारह हजार वास्तों में सड़क तक की मिला लिया जाए तो बहुत है मुझे लगता है आज महाकालेशुर भगवान ने एक छोटे कुम्ब को यहीं परी कठा कर दिया शंद कवीर की करपा से यह महाकालेशुर का जिला है आज इतने लोग सत्संका रश्पान कर रहे हैं कोई धैरी रखना गबराना मत छोटी चीज में अटक कर रहना मत मन को भटकने न देना गुरु शिश्य दोनों ठहरे हमें किशान से बाते कर ले गुरु पोशता है ही किशान देवता आपकी परिवार का खर्च कैसे चलता है आपका बेवशाई क्या है किशान ने कहा गुरु देव आपकी करपा है धन्य हो आप दर्शन दिये मेरे पास एक भेंस है उस भेंस के दूद से पूरा परिवार पल रहा है संत ने पूँचा ये जमीन किसकी है बुले बीस एकड़ जमीन है पर मैं खेती नहीं करता हूँ ये बीसों साल से पड़ी है एक भेंस से गुजारा चल जाता है संत ने सोचा कि ये तो बड़ी दुखत बात है इस परिवार के लिए रास्ते बंद हो चुके है रात में शंत सो गया किसान सो गया, सिसे सो गया वो शंत तीन और चार बजे के बीच में जगा सिस्ष को उठाया बोला सिस्ष इस किसान की भेंस तो चोरी कर ले आज सिस्ष ने कहा गुर्देव, आज तक आप ने सिखाया है चोरी करना पाप है आज कहते हो चोरी कर लो, ये पाप क्यूं करा रहे हो आप गुरू ने कहा बेटा, बड़ा पुन्य करने के लिए छोटा पाप करना पड़ जाता है प्लिश में क्या पुन्य है, गुरीब आदमी है एक भेंस से परिवार पल रहा चोरी कर लो, वो ले तरक करे वो सिस्ष नहीं होता है चोरी कर, सिस्ष ने भेंस चोरी किया, गुरू सिस्ष दोनों रात के चार बज़े गाइब हो गए, भेंस भी गाइब, सुवे पाँच बज़े किशान जागता है, देखता है, न गुरू सिस्ष है न भेंस है किशान रोने के लिए बेट जाता है, किशान की पत्नी भी रोने लग जाती, कि पूरा बरबाद हो गए साधू को मेहमान बना कर, पत्नी बोली साधू ही ले गया है, पती बोला नहीं, संत ऐसा काम नहीं कर सकता है बेटा बोला जिसको देखो उसको रात सुलाते हो तो यही तो होगा, बेटी बोली खाम खां काम करते हो, क्या ज़रूरत साधू पाद्धू को यहां रखने के अंजान विक्ति को आश्रे देने से, रिजल्ट तो यही आने वाला है याद रखना, जिस साधू को अच्छी तरह से जानते हो, अच्छी तरह से जानने का मतलब उसका एड्रस नहीं, एड्रस की जानकरी कोई जानकरी नहीं है उस साधू का बेराग, ब्रमचरी, साधना, तपस्या, यह सब अच्छी तरह से तुमको पता है कि यह द्रण है बेरागी में उसी साधू की सेवा करने के लिए घर का दरवाजा खोलना, अन्था कोई नकली साधू आपको ठग कर ले जा सकता है चार पेर वाला हर जानवर गाए नहीं होता है, साधू भेस में रहने वाला हर बेक्ती साधू नहीं होता है लंबा कुर्ता पहनने वाला हर बेक्ती नेता नहीं होता है, और हर नेता इमांदार नहीं होता है हर इमांदार बेक्ती नेता नहीं होता है, इसलिए समझ लेना आदमी को जानना चाहिए कि आदमी कैसा है, गाए भेंस को पहँचानना आसान होता है, चिणियों को पहँचानना आसान है, साप को पहँचानना आसान है, लेकिन आदमी को पहँचानना बहुत कठिन होता है, और जिसको आदमी को पहँचानने की कला गई, जिसने आदमी को रीडिंग करने की कला सीख वो आदमी कभी आदमी से फेल नहीं होता है वो आदमी आदमी के द्वारा ही सफल करो इसलिए आदमी को रीडिंग करना सीखो ललो चपो की बातों में मताया करो खुसर खुसर बाते मत किया करो आदमी को रीडिंग करो पढ़ो इस आदमी को वो अदमी भी बहुत बिचित्र है यह रंग बदलता है ढंग बदलता है तो किशान दो तीन दिन रोता है पत्नी भी रोती है दुख हो गया अब कहां तक रोये फिर रोना बंद कर दिया पत्नी ने कहा अब रोने धोने से काम नहीं चलेगा कुछ काम कीजिए पैसे कमाई पैसा हर वेक्ती को कमाना चाहिए और पैसे कमाने की योग गिता राप्त करना चाहिए और पैसे कमाने की कलाभी सीखना चाहिए और पैसे कमाने की गुणों में क्वालिटी होना चाहिए पैसा सब को जरूरत है इसलिए पेसा परमात्मा तो नहीं है लेकिन परमात्मा से नीचे सेकंड नंबर का ये भी है पेसे से इस दुनिया के काम चलते है और पेसा को समालना भी सीखना चाहिए पेसा कमाना भी आसान है और पेसा बचाना भी आसान है लेकिन पैसे को सही ढंक से समाल कर खर्च करना बहुत कटिन है कभी कभी तुम्हारा ही कमाया हुआ पैसा तुमको ही बरबात करता है जुआ और शराब में ढखेल देता है और तुम जीरो पर चले जाते हैं